नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का sapnas home schooling channel में। और आज हम सातवीं कक्षा हिंदी का तीसरा पार्ट दो लघु कथाएं यहाँ पे सीखने वाले हैं। तो इस पार्ट में से जो भी प्रश्न यहाँ पे पूछे गए इन सभी सवालों के जवाब यहाँ पर आपको मिलेंगे। और दूसरी इकाई का तीसरा पार्ट है। मेरा नाम है सपना और मैं पुणे जिले से हूँ। आप कहाँ से हमारा वीडियो देख रहे हैं हमें ज़रूर बताइएगा। तो पहला प्रश्न है, सुनो तो ज़रा, चतुराई संबंधी कोई सुनी हुई कहानी सुनाओ। तो कहानी है चतुराई संबंधी कोई सुनी हुई कहानी। नदी के किनारे एक विशाल पेड़ था जिस पर एक चिड़िया रहती थी। एक दिन चिड़िया ने पानी में कुछ तैरते देखा। वो पास गई तो एक चींटी अपनी जान बचाने की कोशिश कर रही थी, परंतु पानी के बहाव में वो अपनी रक्षा नहीं कर पा रही थी। चिड़िया ने एक पत्ता लिया और चींटी के पास रख दिया। चींटी उस पत्ते पर चढ़ गई। इस तरह चिड़िया ने चतुराई से चींटी की जान बचाई। चींटी ने चिड़िया का शुक्रिया अदा किया। खोजबीन में प्रश्न है, अंतर्जाल से पारंपरिक चित्रशैली के प्रकार खोजो और लिखो, जैसे वारली, मधुबनी आदि। राज्य का नाम, तो यहाँ पे राज्य का नाम है महाराष्ट्र, शैली है वारली। बिहार की शैली है मधुबनी। राजस्थान की शैली है राजपूत शैली। आंध्र प्रदेश की शैली है कलमकारी। उड़ीसा की शैली है पटचित्र। मध्य प्रदेश की शैली है गोंड कला। अध्ययन कौशल में प्रश्न है, किसी नियत विषय पर भाषण देने हेतु टिप्पणी बताओ। प्रस्तावना, स्वमत, इसमें विषय प्रवेश, उद्धरण, सुवचन देने हैं। उत्तर है, आदरणीय अध्यक्ष महोदय, कुशल निर्णायक मंडल एवं प्रिय श्रोतागण, आज मैं आपके सामने त्योहारों के महत्व विषय पर अपने विचार प्रकट करने जा रहा हूँ। त्योहारों का नाम सुनते ही मन खुशी से झूम उठता है। आंखों के सामने मनमोहक, आकर्षक और रंग बिरंगे नजारे तैरने लगते हैं। कभी गणेशोत्सव, कभी नवरात्रि, कभी दीपावली के पटाखे, कभी होली के रंग में सराबोर गांव नगर, तो कहीं नए नए परिधानों में सजे लोग। अध्यक्ष महोदय, इन सब झांकियों में नज़ारे भले ही अलग अलग दिखते हैं, किंतु सभी का उद्देश्य एक ही, अपने आपसी भाईचारा। भारत त्योहारों का देश कहा जाता है, कहा भी गया है, अगर चाहते हैं उमंग तो आपस का व्यवहार न भूले, कैसी भी हो मायूसी पर हम अपने त्योहार न भूले। अंत में इतना ही कहना चाहता हूँ, यदि ये त्योहार न आए तो हम अपने घर परिवार और रिश्तेदारों से पूर्ण रूप से मिल न पाएंगे। इसलिए हमें अपने त्योहारों को धूमधाम से मनाना चाहिए। बताओ तो सही, अकबर के नौ रत्नों के बारे में बताओ। अकबर के दरबार में नौ गुणवान दरबारी थे, जिन्हें अकबर के नौ रत्नों के नाम से जाना जाता है। इन नौ रत्नों में से पहले रत्न बीरबल थे, जो अकबर के दरबार के विदूषक और सह कला सलाहकार थे। दूसरे रत्न अबुल फजल थे, जिन्होंने अकबर के काल के को क्रमबद्ध किया था तथा अकबरनामा और आईना अकबरी की रचना की थी। यह अकबर के मुख्य सलाहकार के व सचिव थे। तीसरे रत्न टोडरमल अकबर के वित्त मंत्री थे। चौथे रत्न थे तानसेन, जो अकबर के दरबार में गायक थे। पांचवें रत्न मानसिंह अकबर की सेना के प्रधान सेनापति थे। छठवें रत्न अब्दुल रहीम खान एक खाना ये प्रतिष्ठित कवि थे और अकबर के संरक्षक बैरम खान के बेटे थे।
सातवें रत्न मुल्ला दो प्याजा अकबर के सहकलाकार सहकला सलाहकार थे। इन्हें भोजन में दो प्याज अधिक पसंद थी, इसलिए अकबर ने उन्हें दो प्याजा की उपाधि प्रदान की थी। आठवें रत्न हकीम हुमाम अकबर के रसोईघर के प्रधान थे। अंतिम और नौवें रत्न फैजी अकबर के दरबार के राजकवि के पद पर आसीन थे। अकबर के इन सभी रत्नों में एक बात आम थी कि सभी के सभी बेहद बुद्धिमान और प्रतिभावान थे, इसलिए बादशाह अकबर ने अपने इन नौ दरबारियों को नौ रत्नों की उपाधि दी थी। वाचन जगत से पसंदीदा चित्रकथा पढ़ो और इसी प्रकार अन्य चित्रकथा बनाकर सुनाओ। तो इस तरीके से आप चित्र देख सकते हैं और यहाँ पे हम कथा बनाएंगे। कबूतर और चींटी एक एक नदी थी और उसके किनारे एक पेड़ था। पेड़ पर एक कबूतर रहता था, पेड़ के नीचे एक चींटी रहती थी। एक दिन कबूतर ने चींटी को नदी के पानी में डूबते हुए देखा। उसने फौरन एक पत्ता तोड़कर चींटी के पास फेंका। चींटी पानी से पत्ते पर आ गई। पत्ता बहते बहते किनारे आया। कबूतर ने नदी से पत्ता बाहर निकाल दिया। चींटी की जान बच गई। उसने कबूतर को धन्यवाद दिया। एक दिन कबूतर पेड़ की डाल पर बैठा था। एक शिकारी ने उसे देखा और उसकी तरफ बंदूक का निशाना साधा। चींटी ने यह देखा, उसने फौरन जाकर शिकारी के पाँव में काटा। शिकारी दर्द से चिल्लाया। उसकी आवाज सुनकर कबूतर उड़ गया। चींटी ने कबूतर की जान बचाई। कबूतर ने उसका आभार माना। योग्य विकल्प चुनकर वाक्य फिर से लिखिए। क, जब बादशाह ने बीरबल की दूसरी शर्त सुनी तो वे बीरबल, तो यहाँ पे विकल्प है, से खुश हो गए, का मुंह देखने लगे कि होशियारी जान चुके। तो सही जवाब है बादशाह ने बीरबल की दूसरी शर्त सुनी तो वे बीरबल का मुंह देखने लगे। क्रोधित होकर उस चित्रकार ने सेठ से पैसे मांगे, पूरे पैसे मांगे या सभी चित्रों के पैसे मांगे? उत्तर है क्रोधित होकर उस चित्रकार ने सेठ से सभी चित्रों के पैसे मांगे। दो, चित्रकार की परेशानी का कारण बताइए। उत्तर, चित्रकार ने कई बार चित्र बनाए, लेकिन वह कंजूस सेठ हर बार कह देता कि चित्र ठीक नहीं है। वह उसे पैसे नहीं दे रहा था। इसे चित्रकार बेहद परेशान था। तीन, हरे घोड़े के संदर्भ में बीरबल की चतुराई का वर्णन कीजिए। उत्तर, बादशाह और बीरबल दोनों यह बात अच्छी तरह जानते थे कि संसार में हरा घोड़ा नहीं होता। फिर भी बीरबल ने घोड़े के मालिक की दो शर्तें बताकर बादशाह को निरुत्तर कर दिया। न तो बादशाह दूसरी शर्त पूरी कर सकेंगे और न ही उन्हें हरा घोड़ा देखने को मिलेगा। इस प्रकार बीरबल ने अपनी चतुराई का परिचय दिया। घोड़े के मालिक की शर्तें लिखिए। उत्तर है, घोड़े के मालिक की दो शर्तें थी। पहली शर्त थी कि बादशाह को घोड़ा लेने स्वयं ही जाना पड़ेगा और दूसरी शर्त थी कि जब घोड़े का रंग दूसरे घोड़े से अलग है तो उसने देखने का दिन भी अलग होना चाहिए, यानी सप्ताह के सात दिनों के अलावा किसी भी दिन बादशाह घोड़ा देखने आ सकता है।
प्रश्न है भाषा की ओर। निम्नलिखित वाक्य पढ़ो तथा मोटे और में छपे शब्दों पर ध्यान दो। जैसे राघव ने चुपचाप घर में प्रवेश किया, चुपचाप। लतिका अभी सोई है, माँ आज आज यहाँ धीरे धीरे। तो अभी यहाँ पे देखेंगे कि उपर्युक्त जो शब्द है चुपचाप, अभी, यहाँ, धीरे धीरे, ये क्रमशः प्रवेश करना, सोना, जाना, बसना, चलना, इन क्रियाओं की विशेषता बताते हैं। तो इन शब्दों को क्रिया विशेषण अव्यय कहते हैं। नागपुर से रायगढ़ की ओर गए। जन्म के बाद एक मामी जी ने मुझे गोद लिया। ताकत के लिए संतुलित आहार आवश्यक है। जलाशय चांदी की भांति चमचमा रहा था। शौनक बड़ी बहन के साथ विद्यालय जाने की तैयारी में लग रहा था। यहाँ पर जो वाक्य है इनमें की ओर, के लिए, के बाद, की भांति, के साथ ये क्रमशः नागपुर और रायगढ़, ताकत, संतुलित आहार, जन्म और मामी जी, जलाशय और चांदी, बड़ी बहन और विद्यालय, इनके बीच संबंध दर्शाते हैं, इसलिए इनको संबंध बोधक अव्यय कहते हैं। याद रखिए, एग्जाम में आते प्रश्न। तो धन्यवाद दोस्तों, आप बहुत सहायता करते हैं हमें, इसलिए अगर आप नए हो इस चैनल को तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाइए और आपको अगला कौन सा वीडियो चाहिए हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो हमारे लिए बहुत ही आसान होगा आपके लिए वीडियो डालना। और मुझे बताइए कि आपकी सेकेंड टर्म की एग्ज़ाम ख़त्म हो गई है क्या? अगर हो गई है तो भी आप हमें बता सकते हैं, या फिर आपको कोई क्वेश्चन पेपर चाहिए हो किसी टॉपिक के ऊपर तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो इसके हिसाब से हम आपको क्वेश्चन पेपर भी अपलोड करके दे देंगे।